प्रिय छात्रों, NCERT गणित कक्षा 10वीं में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम लोग प्रश्नावली 8.4 के उदाहरण क्रमांक 13 को सरल करेंगे, जिसके अनुसार सिद्ध कीजिए कि सेक ए एक ऋण साइन ए गुणित सेक ए धन टेन ए बराबर एक होता है। तो इसमें हम सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलते हैं, जिसके अनुसार सेक ए इंटू एक ऋण साइन ए इंटू यहाँ पर sec A plus tan A ज्ञात है। अब चूंकि हम जानते हैं कि ये आप ये सूत्र देख रहे हैं यहाँ पर, तो टेन थीटा बराबर चूंकि साइन थीटा बटे कॉस थीटा होता है, तो यहाँ जो टेन ए है इसके स्थान पे मान रखेंगे। इसी प्रकार से सेक थीटा बराबर एक बटे कॉस थीटा होता है, इसका मान हम यहाँ पर भी और यहाँ पर भी रखेंगे। सेक ए जहाँ लिखा है उसके स्थान पे हम सबसे पहले तो एक बटे कॉस ए लिख देते हैं। अब इंटू यहाँ पे एक ऋण साइन ए लिखा हुआ है, इसको वैसे ही रहने दें, और यहाँ पे सेक ए को एक बटे कॉस ए लिख दें और धन का चिन्ह यहाँ पर हम टेन ए को साइन थीटा बटे कॉस थीटा लिख दें, तो यहाँ पे हमने लिख दिया साइन ए बटे कॉस ए। अब देखिए यहाँ पर हम इसे ऐसे ही रहने देते हैं इतने पद को, और यहाँ इसका एलसीएम लेके सरल कर लेते हैं। तो इसके आधार पे हम यहाँ पे लिखेंगे एक बटे कॉस ए गुणित एक ऋण साइन ए इंटू यहाँ पे इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो कॉस ए यहाँ पे उभयनिष्ठ हो जाएगा और कॉस ए दोनों हर में है चूंकि, तो हम जानते हैं कि ऊपर अंश को वैसा ही लिखा जाता है। सीधे सीधे आप एक धन साइन ए लिख दें, या आप ऐसा करें कि कॉस ए का भाग दें, एक बार जाएगा, एक का एक में गुणा कर दें, फिर कॉस ए का भाग दें, एक बार जाएगा और एक का गुणा साइन ए में कर के लिख दें। अब इसके बाद ये कॉस ए का इस कॉस ए में गुणा कर दें, तो यहाँ होगा एक बटे कॉज स्क्वायर ए, ठीक, और इंटू एक ऋण साइन ए को हम वैसे ही लिखें, और यहाँ पे ऊपर हमें प्राप्त होगा एक धन साइन ए बटे वाला कॉस ए का यहाँ हमने गुणा कर दिए हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको याद होगा कि एक सूत्र होता है जिसके आधार पे हम जानते हैं कि एक कोष्टक में यदि ए ऋण बी और दूसरे कोष्टक में ए धन बी हो, तब इसके आधार पे हम सर्वसमिका के अनुसार ए का वर्ग ऋण बी का वर्ग लिखेंगे। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि ए का मान एक है और बी का मान साइन ए है, तब इसके आधार पे एक बटे कॉज स्क्वायर ए इंटू एक ऋण साइन स्क्वायर ए, यहाँ पे ए के स्थान पे एक, एक का वर्ग एक होगा, ऋण बी के स्थान पे साइन ए होगा। अब यदि हम इसे इस तरीके से लिख दें बराबर एक बटे कॉज स्क्वायर ए। अब चूंकि हम जानते हैं कि यहाँ पर ये सर्वसमिका आप देख रहे हैं एक ऋण साइन स्क्वायर थीटा बराबर कॉस स्क्वायर थीटा होता है, तो इस सर्वसमिका का उपयोग करते हुए हम यहाँ पे लिख सकते हैं एक ऋण साइन स्क्वायर ए को कॉज स्क्वायर ए। अब यहाँ कॉज स्क्वायर ए से कॉज स्क्वायर ए कैंसिल हो जाएगा, हमें प्राप्त होता है यहाँ पर एक, तो यह राइट हैंड साइड के बराबर होगा। तो इस तरीके से हम इस प्रश्न को सिद्ध कर देते हैं।